हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज भारत के नक्शे पर गुजरात राज्य का जो स्वरूप दिख रहा है, आज़ादी मिलने के समय यह अस्तित्व में नहीं था। यह बॉम्बे राज्य का एक हिस्सा था, जिसमें आज का गुजरात एवं महाराष्ट्र शामिल थे। लेकिन गुजरात एवं मराठी भाषाओं के बीच आए दिन भाषा और संस्कृतियों को लेकर मतभेद होते थे। 1950 से मराठी एवं गुजराती भाषियों ने अलग राज्य की मांग रखी। एक मई का दिन प्रत्येक गुजराती भाषियों के लिए विशेष मायने रखता है, क्योंकि इसी दिन भारत के नक्शे पर गुजरात का उद्भव हुआ था। भारत को अंग्रेजी हुकूमत से मिली स्वतंत्रता के समय यह प्रदेश बॉम्बे राज्य का एक हिस्सा था। भारतीय संसद द्वारा बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया था। तब इस अधिनियम के तहत दो नए राज्यों महाराष्ट्र और गुजरात अस्तित्व में आए, जबकि महाराष्ट्र का गठन 1 मई 1960 को हुआ था। गुजरात एक दिन बाद 2 मई 1960 को अस्तित्व में आया। हालांकि सर्वसम्मति से यह निर्णय लिया गया कि महाराष्ट्र दिवस के साथ ही गुजरात दिवस भी 1 मई को ही मनाया जाएगा। दोस्तों, आज भारत के नक्शे पर गुजरात राज्य का जो स्वरूप दिख रहा है, मैंने बताया, वह पहले ऐसे नहीं था। दोस्तों, 1950 से मराठी एवं गुजराती भाषियों ने अलग राज्य की मांग रखी। यह मांग जब खूनी संघर्ष में बदलने लगी, तब केंद्र सरकार ने 1 मई 1960 को बॉम्बे को भाषा, क्षेत्र और संस्कृति के आधार पर दो विभिन्न राज्यों महाराष्ट्र एवं गुजरात में विभाजित किया गया और दोनों को स्वतंत्र राज्य के रूप में घोषित किया गया। सौराष्ट्र, कच्छ और अहमदाबाद समेत पूर्व बॉम्बे राज्य के गुजराती भाषा बहुल क्षेत्रों को एक रूप कर इसे नए गुजरात राज्य के रूप में मान्यता मिली। इसी समय से गुजरात स्थापना दिवस मनाने की परंपरा शुरू हुई। गुजरात दिवस, जिसे गुजरात गौरव दिवस के रूप में भी जाना जाता है, गुजराती भाषियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है। इसी दिन द्विभाषी राज्य बम्बई के विभाजन के बाद 1 मई 1960 को संवैधानिक रूप से गुजरात राज्य का गठन किया गया था। गुजरात में इस दिवस विशेष को बड़े उत्साह एवं श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। यह दिन गुजराती भाषियों को अपनी जड़ों को याद करने और राज्य के गठन के लिए लड़ने वालों को श्रद्धा सुमन अर्पित करने का दिन है। गुजरात की एक समृद्ध सांस्कृतिक विरासत है, जिसका स्वतंत्रता हेतु संघर्ष का लंबा इतिहास है। इस राज्य ने महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल और मोरारजी देसाई जैसे कई महान नेता दिए, जिन्होंने देश को आज़ादी दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। गुजरात भारत के औद्योगिक रूप में सबसे उन्नत राज्यों में से एक है, जिसने भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। गुजरात दिवस वस्तुतः एक ऐसे राज्य के जन्म का प्रतीक है जो विरासत, परंपराओं, धरोहरों एवं रीति रिवाजों से समृद्ध है।
पूरे गुजरात में इस दिन को बड़े जोश और उत्साह के साथ मनाया जाता है। इस दिन पूरे गुजरात में विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों, रैलियों, प्रदर्शनियों, वाद विवाद, सेमिनारों द्वारा चिन्हित किया जाता है, जो गुजरात की अनूठी संस्कृति और विविधता को प्रदर्शित करते हैं। यह महोत्सव राज्य ध्वज फहराने के साथ शुरू होता है। इसके बाद राज्य गान जय जय गरवी गुजरात गाया जाता है। गुजरात की सड़कों पर रंगीन विद्युत लड़ियों एवं रोशनियों से सजाई जाती है। इस दिन रंग बिरंगी पतंगे उड़ाने और विभिन्न प्रतियोगिताओं में भाग लेने हेतु खुले मंच पर एकत्रित होते हैं। कुछ लोग मंदिरों में देवी देवता को आमरस एवं पूरी चढ़ाते हैं। गुजरात अपने समृद्ध आम के बागों और कृषि के लिए मशहूर है। इस दिन बहुत सी जगहों पर आतिशबाजियाँ भी होती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको गुजरात दिवस से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें ताकि सबको इस दिन के बारे में पता चल सके। दोस्तों, यदि आप लोग भी गुजरात से संबंध रखते हैं या वहाँ के रहने वाले हैं या उसके बारे में जो कुछ भी कहना चाहते हैं, आप लोग हमें कमेंट सेशन में खुलकर लिख के बताएं दोस्तों। और दोस्तों, यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, ऐसी ही वीडियोस आप लोग फेसबुक पर देखने के लिए मेरे Facebook page RK mix entertainment को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।